आज की इस वीडियो में हम SSC GD को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला अपडेट जो कि इम्पोर्टेंट आप सभी के लिए वो बताना चाहूँगा, कितने फॉर्म इस बार अप्लाई हुए हैं SSC GD के लिए। एक आरटीआई के अकॉर्डिंग जो रिप्लाई आया है वो यही रिप्लाई आया है कि इस बार जो है वो 54 लाख के आसपास फॉर्म फिल करे गए हैं। 54 लाख फाइव फिफ्टीन थाउजेंड के करीब यहाँ पर इस बार फॉर्म फिल करे गए हैं। टोटल आपको पता है 45,000 के करीब वैकेंसीज थी। हालांकि स्टार्टिंग में वैकेंसीज जो इतनी नहीं थी, वैकेंसीज बाद में बढ़ाई गई थी। स्टार्टिंग में 24,000 के आसपास वैकेंसीज थी, बाद में बढ़ा के तो 45,000 के अराउंड करी गई थी। तो टोटल जो फॉर्म अप्लाई करे गए वो 54 लाख के करीब फॉर्म अप्लाई करे गए, जो कि लास्ट टाइम से बहुत कम है। लास्ट टाइम में वैकेंसीज बहुत कम थी और फॉर्म बहुत ज़्यादा, 70 लाख के आसपास फॉर्म अप्लाई करे गए थे। इस बार वैकेंसीज बढ़ा दी गई लेकिन फॉर्म कम अप्लाई हुए हैं। इसका एक रीज़न ये भी है कि, है कि हालांकि उससे ज़्यादा फॉर्म नहीं फिल हो सकते थे। लास्ट के जो चार पाँच दिनों की अगर हम बात करेंगे, 25 तारीख से बात, 25 तारीख के बाद से बात करेंगे, क्योंकि 30 नवंबर लास्ट डेट थी, तो लास्ट के चार पाँच दिनों में स्टूडेंट्स फॉर्म अप्लाई नहीं कर पा रहे थे। मैक्सिमम स्टूडेंट्स प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, जिसके कारण लास्ट के चार पाँच दिन जो हैं उस दिनों में जितने फॉर्म लग सकते थे वो लग नहीं पाए। ये एक रीज़न भी कि ये डाटा जो आपको बड़ा कम देखने को मिल रहा है। और इस टाइम पर डिमांड ये भी रखी जा रही है कि SSC GD का जो फॉर्म एक बार फिर से एक्सटेंड करने चाहिए अप्लाई करने की लास्ट डेट को। हालांकि अभी तक अगर ऐसा होता, अभी तक नोटिफिकेशन आ गया होता, बहुत कम चांसेस देखने को मिल रहे हैं कि SSC GD की लास्ट डेट को एक्सटेंड करा जाएगा। बट फिर भी यकीन मानिए अगर लास्ट डेट को एक्सटेंड करा जाता है तो जो 54,015 लाख वाला डाटा आपको देखने को मिल रहा है, ये डाटा बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। अब ये डाटा क्यों कम है? लास्ट के चार पाँच दिनों में स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं कर पाए थे। उससे पहले भी कई सारे स्टूडेंट्स की मिस्टेक वगैरह सामने देखने को मिली है, करेक्शन फॉर्म वगैरह कुछ आया नहीं है, तो ये डाटा बढ़ भी सकता था। बट फिलहाल एट the final यही है कि 54 लाख के करीब यहाँ पर फॉर्म जो है वो अप्लाई हुए हैं। एक बात आपको ये क्लियर हो गई। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर सब कट ऑफ की बात करते हो कि कट ऑफ कितना रह सकता है, सेफ स्कोर क्या रह सकता है, लास्ट डेट एक्सटेंड हो गई या नहीं होगी। ला पेपर का तो कंफर्म है कि पेपर आपका 10 जनवरी से होने ही जा रहा है, आपको उसकी तैयारी सही से करनी चाहिए। कंपटीशन आपको बताना चाहूँगा, चाहे इस बार फॉर्म कम अप्लाई हुए हैं लेकिन कंपटीशन इस बार ज़्यादा रहने वाला है। दूसरी तरफ आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, आपको पता है हमारे इसी YouTube चैनल पर हम आपके लिए SSC GD की क्लासेस भी ला रहे हैं, जहाँ पर जीडी, जीके, जीएस की क्लासेस चल रही हैं और रीजनिंग की क्लासेस चल रही हैं। डेली वीडियोस अपलोड होती रहती हैं और जीके की भी प्लेलिस्ट बनाई गई है, रीजनिंग की भी प्लेलिस्ट बनाई गई है, वहाँ पर जाकर आप इन वीडियोस को देख सकते हो। ट्रिक्स के साथ आपको सब कुछ बताया जाता है। और इसका कोर्स जो है, जीडी का जो कोर्स है, उसमें आज डिस्काउंट भी अवेलेबल है। दो दिन का सिर्फ डिस्काउंट रहने वाला है, 50% का डिस्काउंट चल रहा है Application पर, जहाँ पर कई सारा सिलेबस कवर भी हो गया, ट्रिक्स के साथ करवाया गया।
तो 50% डिस्काउंट ये सिर्फ दो दिनों के लिए है, विंटर सेल चल रही है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में आपको Application का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्ट कोर्स का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप कोर्स को परचेज कर सकते हो। 50% का डिस्काउंट चल रहा है, सिर्फ दो दिन का टाइम है। इसी में आपको जो है 500 के आसपास पड़ेगा। इसी में आपका कंप्लीट कोर्स भी आपको मिल जाएगा, वीकली टेस्ट भी होंगे, साथ ही साथ फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी आपको इसमें मिल जाएंगे। इतना सब कुछ आपको मिलने वाला है सिर्फ पाँच सौ रुपये के आसपास। तो आप ज्वाइन करना चाहते हो आप ज्वाइन कर सकते हो। दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे कट ऑफ की कि कट ऑफ कितना रह सकता है, अगर हम वो डिस्कशन करना स्टार्ट कर दें तो कट ऑफ हालांकि स्टेट टू स्टेट वेरी करता है, बट फिलहाल अगर मैं जम्मू कश्मीर की बात करूं, क्योंकि जम्मू कश्मीर का रहने वाला हूं, यहाँ के स्टूडेंट्स को जानता हूं, तो अगर जम्मू कश्मीर वालों के लिए सेफ स्कोर की बात करी जाए तो जम्मू कश्मीर वालों के लिए आप अपना 55 प्लस को फिलहाल सेफ स्कोर मान के चल सकते हो। आपको तैयारी 55 प्लस के हिसाब से नहीं करनी चाहिए, मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि आपको 55 प्लस के हिसाब से ही तैयारी करनी चाहिए, बट हाँ 55 प्लस को आप अपना सेफ स्कोर मान के चल सकते हो। और ऑब्वियस ही बात है, अगर आपको 55 प्लस भी स्कोर करना है तो जो आपका टारगेट है वो 75 या 80 प्लस का टारगेट होना चाहिए। अगर ये टारगेट रख के चलोगे तभी यहाँ तक पहुँच पाओगे। तो आप सभी को हमारी तरफ से ऑल the best. इस YouTube चैनल पर भी वीडियोज़ आ रही हैं, Application पर भी चल रही हैं, आप जहाँ से पढ़ना चाहते हो आप वहाँ से पढ़ सकते हो। आने वाले टाइम पर इस YouTube चैनल पर और वीडियोज़ आने वाली हैं और Application पर और एक्स्ट्रा टेक्स्ट और जल्दी ही मॉक टेस्ट भी अपलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट। सबसे बड़ा अपडेट तो यही था कि टोटल फॉर्म कितने अप्लाई करे गए हैं, वो डाटा आपको पता होना चाहिए था, उस डाटा के अकॉर्डिंग चल सकती है। और बाकी स्टेट वाले बोलेंगे तो वो भी अपने आप को डिपेंड करता है कौन से स्टेट में है, तो लास्ट ईयर के कट ऑफ का एनालिसिस कर सकते हो। हालांकि जो भी स्टूडेंट तैयारी करेगा, मैं तो कहता हूँ 65 प्लस के हिसाब से तैयारी करनी चाहिए। आपकी स्टेट का आपको पता होगा किस तरह का कट ऑफ रहता था, आप उसके हिसाब से यहाँ पे इस पर एस्टिमेट वगैरह लगा सकते हो। लेकिन इतना कहना चाहूँगा, ये मत सोचिएगा कि इस बार जो है फॉर्म कम अप्लाई हुए हैं। इस बार फॉर्म कम अप्लाई हुए हैं लास्ट टाइम के कंपैरिजन में। सीट्स लास्ट टाइम कम थी, फॉर्म कम ज़्यादा अप्लाई हुए थे। इस बार सीट ज़्यादा हैं, फॉर्म कम अप्लाई हुए, तो उसका मतलब ये नहीं है कि कंपटीशन भी इस बार जो है वो कम हो जाएगा, कट ऑफ कम रहने वाला है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। इस बार वो सभी बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं, क्योंकि आपको एक एज लिमिट आपकी इंक्रीज़ करी गई थी, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि हाँ SSC GD का एग्ज़ाम क्रैक करना है। उन्होंने और भी कई सारे फॉर्म की तैयारी करी होगी, वो भी इस बार आपके साथ इस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठ रहे हैं। तो ये बात याद रखिएगा, कंपटीशन ज़्यादा रहने वाला है, लास्ट टाइम के कंपैरिजन में ज़्यादा कट ऑफ जाने वाला है। तो ये मत सोचना कि बार बार बोल रहा हूँ कि वैकेंसीज, अगर आपको वैकेंसीज ज़्यादा हैं, अप्लाई कम लोगों ने करा है तो कट ऑफ भी कम रहने वाला है, ऐसा कोई लॉजिक नहीं बन रहा है। इस बात का ध्यान रखना कि एज लिमिट थ्री इयर्स प्लस की इस बार करी गई थी, वो तीन साल की प्लस की जो एज रिलैक्सेशन दी गई थी वो भी आपसे कंप्लीट करने वाले हैं। और उन जो बाकियों को भी पता है जो सीरियस हैं कि हमारे पास थ्री प्लस एज वाले जो है कंप्लीट करें तो हमें और ज़्यादा मेहनत करनी होगी। इन सभी फैक्टर्स का ध्यान रखोगे तो आपको समझ आएगा कट ऑफ जो ज़्यादा रहने वाला है, कंपटीशन स्ट्रॉन्ग रहने वाला है। तो तैयारी अच्छे से कीजिएगा। करते हैं वीडियो को एंड, किसी भी तरह का डाउट होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you, जय हिंद।